NSUI के दोरा किया गया मुखमंत्री शुराज सिंग चोहान का पुतला देहन, शिक्षा के नीजी करण एवं महंगाई के विरोध में मुखमंत्री का पुतला देहन कर जताया गया विरोध शिक्षा की नीजी करण महंगाई एवन विरोजगारी के विरोथ में NSUI चातर संगटन के दोवारा मुखमंत्री सिवराज सिंग चोहान का पुतला दैन किया गया आपको बता दे कि रीवा की टीरेस कॉलेज चोराय में शातर संगटन के सेंकड़ोज कारकरताओं ने मिलकर नारे वाजी करते हुए मुखमंत्री का पुतला दैन किया है अपने आकरोश को व्यक्त करते हुए NSUI ने कहा कि प्रदेश के मुख्या सिवराज सिंग चोहान नीजी लोगों को लाब पहुचाने के लिए निरंतर सिख्षा का नीजी करण कर रहे है महंगाई चरम पर है प्रदान मंत्री और मुखमंत्री लाखो रोजगार देने की बात कर रहे है जबकि कोरोना काल में लाखो लोग बेरोजगार होकर भटक रहे है इधर भाजपा सरकार भाशड में रोजगार का आकड़ा बता रही है NSUI चात संगटन का कहना है कि प्रदान मंत्री केवल मन की बात कर सकते हैं यही हाल प्रदेश के मुख्या सुराज सिंग चोहान का भी है जबकि जमीनी हकीकत तो यह है कि सिख्षा के नाम पर खुले आम लूट मची है महंगाई अपने चरम पर है और पढ़े लिखे नौजवान रोजगार के लिए बटक रहे प्रस्तो 30 RS कॉलेज के एकाई अध्यक से पंकच उपाध्या से प्राप्त जानकारी के अंग्स जान देगा और आगे किसी कोश्ट पर जाएगा यहां क्या होता है परिक्षाएं होती है उसके बाद रिजल्ट नहीं आता पहले चातर पचास रुपए यह मन की बात करने को तयार है जनता की बात कौन सुनेगा मैं यह पूंचना चाह रहा हूं जनता की बात सुनने के लिए कोई विजन प्रति नीजी सामने नहीं आ रहा है इसी काना आज हम लोग ने माधिफदेश के मुकमंती सिराज सिंग चौहान जी का पुतला धहन किया ह और उनको कहना चाहता हूं कि हम छात्रों के बारे में ध्यान दें और सिच्छा का नीजी करन बंद करें और जो लगातार महगाई बार रही पेट्रोल डीजल जो 60-70 रुपए हुआ करता तो कॉंगरेस सरकार में आज 120 रुपए चल रहा है इस मिति रानी जो रोड में लाक चौनल सब्सक्राइब करने खूरकार इंस लूपए पेट धें गूंगरे लोगों को बात्रों करें बस्तु कहा hump है। यह क्वाभीस आप भी जानते हैं पूरा भालतबर जानता है कि तीन लाख तीन सालों चार सालों में तीन लाख लोगों ने अपने रुजगार खोए हैं यह हम नहीं कह रहे हैं यह मीडिया की न्यूज कह रही है प्रेपर कह रहे हैं लोगों ने पड़ा है